हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाली हूँ एक और इंटरेस्टिंग सी कहानी। इस कहानी का नाम है एक लोमड़ी और एक सारस। तो चलिए शुरू करते हैं आज का कहानी। काफ़ी इंटरेस्टिंग सा कहानी है, लास्ट तक बने रहिएगा। तो एक बार एक जंगल में एक चालाक लोमड़ी रहता था और वह दूसरों को परेशान करने में, दूसरों को परेशान देखने में उसे बहुत ज़्यादा आनंद लगता था उस तरह से। और वो क्या करता था कि सबका मजाक बनाने के लिए, परेशान करने के लिए हर दिन एक ना एक जानवर को अपने घर खाने पे बुलाता था। और खाना खाना खाने के लिए बुलाता था तो सब जानवर आते थे हर दिन एक ना एक, और उसे तंग करके, परेशान करके, उसका मजाक उड़ा के उसे परेशान करता था बहुत ज़्यादा उस जानवर लोग को। और उस वो इतना एंजॉय करता था कि बेचारा सब तंग हो चुका था जंगल में, सभी जानवर लोग उस चालाक लोमड़ी से। तो उसके बाद क्या हुआ कि आ, वो एक सारस को इनवाइट किया। सारे जो थे जानवर वो तो थक चुके थे, परेशान हो गए थे और एकदम इतना जिल्लत कर दिया था उस जंगल में। तो इस तरह से एक सारस को इनवाइट किया और उस सारस को पता नहीं था उस लोमड़ी के बारे में कि उसका हरकत क्या है, कैसा है सो। और वो इस तरह से उसको बुलाया खाने में, उसको तो पता नहीं था, वो आ गई सारस खाने में और उसने खाने में खिचड़ी बनाया था लोमड़ी, और वो प्लेट में परोसा। उसका चोंच था लंबा सारस का, अब वो खाए तो खाए कैसे खाना। सोच में पड़ गई वो कि कैसे खाए कैसे, और वो जो लोमड़ी है वो चाटना शुरू कर दिया, पूरा खा के ख़त्म कर दिया खिचड़ी, और खा के उसका मजाक उड़ा रहा है पूरा, तुम खा नहीं पा रही हो, खाओ ना, ऐसे ऐसे करके। उसके बाद बेचारी सारस मायूस होके अपने यहाँ लौट गई। उसके बाद उसके दिमाग में एक आइडिया आया, बहुत ही अच्छा आइडिया, सबक सिखाने के लिए उस लोमड़ी को। तो सारस ने क्या पता है, अगले दिन उस लोमड़ी को बोली कि तुम्हारा खाना तो बहुत स्वादिष्ट था, काफ़ी इंजॉय की मैं, तो आ, मैं तुम्हें इनवाइट कर रही हूँ अपने यहाँ खाने में, तो तुम आना। वो तो सुनते ही इतना खुश हो गया लोमड़ी कि उसका कोई ठिकाना ही नहीं था कि मुझे खाने में बुलाया जा रहा है, मुझे विश्वास नहीं हो रहा है। खुशी के मारे बोला हाँ हाँ बिल्कुल मैं आऊँगा, तुम बुलाओगी मैं नहीं आऊँगा, ऐसा हो नहीं सकता है। सो, उसके बाद वो अगले दिन आया, उसको पता कहाँ था कि ये तो सबक सिखाने वाली है सो सारस। और जैसे ही वो आया सुराही टाइप का होता है एक, उसी सुराही में वो जो सारस थी, वो उसमें खिचड़ी भरी भर दी थी बना करके, ताकि उस लोमड़ी को खाने में दिक्कत हो। जैसे जैसे परेशानी उसको हुआ ना सारस को खाने में, वो तो प्लेट में परोस दिया खिचड़ी, वो तो मज़े से खा लिया। लेकिन उसको सबक सिखाने के लिए वो सुराही में परोसी खाना, और उसका चोंच था लंबा तो वो तो आराम से एकदम मज़े से आ हा हा खाई। अब देख करके बेचारा लोमड़ी, खाऊं तो खाऊं कैसे, भूख भी लगी है, ऐसे कर करके देखता है, उसके बाद करता है। इसी तरह से वो देखा देखा, उसके बाद फिर क्या हुआ कि वो तो खाया ही, खा ही नहीं पाया, सारस खा ली। उसके बाद खाने के बाद पूरा उदास चेहरा हो गया लोमड़ी का, बहुत ज़्यादा। उसके बाद वो कही सारस की, तुम दूसरों के, जब दूसरे लोग अपसेट होते हैं और परेशान होते हैं, तुम्हें तंग करने तो बहुत मज़ा आता है किसी को। और जब अभी तुम खुद मायूस चेहरा बनाए, तुम्हें कैसा लग रहा है? ऐसा करके पूरा बोली कि दूसरों का मजाक उड़ाना बंद करो तुम, क्योंकि जैसा तुम करोगे वैसा तुम पाओगे। इस तरह से उसे बोल करके पूरा पूरा बोली तो बेचारा मायूस होके वो निकल गया। तो इससे हमें ये सीख मिलती है कि जो आप दोगे किसी को, उस वही चीज़ मिलेगा उस व्यक्ति से आपको। इसीलिए याद रखिएगा, आप कुछ अच्छा दो ताकि अगला आदमी से अच्छा ही मिले। आप अगले आदमी के साथ अच्छा व्यवहार करो ताकि उनसे भी आपको अच्छा व्यवहार मिल सके, वो भी आपका आपसे अच्छे से बात करे और रिस्पेक्ट करे आपका हर तरह से। तो ये था आज का कहानी। I hope आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग सी लगी होगी ये कहानी आज की, कैसे सारस ने लोमड़ी को सबक सिखाई एकदम मज़े से। तो आज के लिए इतना ही। Okay, bye.